में से माइनस किया था ना हमने 12,800 तो जो 11,200 आया वो आपका mutual due हो गया तो यहां से माइनस कर देना है तो 72,000 में 11,200 माइनस किया तो यहां पे 60,800 आ गया देन यहां पे data और cater का add किया तो आपको मिलेगा 2,6400 प्लीज टेक दी screenshot and solve for yourself cash and cash equivalent bank bank का amount यहां पे देख सकते हैं 1,44,000 यहां पे 64,000 है तो दोनों amount को add करो add किया तो 2,8,000 आ गया this is your bank तो यहां पर फटा फटा बैलेंशेट देख लेते हैं तो यहां पर यहां पर यह से लिग देना है consolidated balance प्रेजेंटेशन देना है column बना लेना है आपको equity and liability में shareholder fund आता है then share capital share capital and reserve surplus तो share capital वही रहेगा जो आपका हो इसका रहता है holding company का तो यहां पर देख सकते हैं 14,000 लेक फुर्टी थाउजन है तो वही चीज यहां पर share capital में हमेशा आती है holding company का लेते हैं यहां पर and reserve surplus का amount for like 37,600 वही amount यहां पर लिया working note number one किया add कि amount को तो यहां पर 18,007,000 18,77 sorry 18,007,600 1877 इस तरीके से amount है आप देख लीजिए जैसे कि 18,77,600 इस तरीके से amount है then यहां पर आपका reserve and surplus हो गया and दुनों को add कर दिया share capital को तो आ गया then minority interest to minority का में हमने जो amount निकाला था वही amount ला लेंगे जो की 2,600,000 यह आपको amount यहां पर mention कर देना है then आपका minority भी हो गया trade payable का amount to trade payable का amount हमने निकाला था जो कि हमारा amount आ जो की 2,6,400 है तो 2,6,400 इस तरीके से amount then इन amount को add किया तो आप देख सकते हैं 22,85,600 है तो इस तरीके से amount आ गया then यहां पर भी non-current asset में tangible asset tangible asset जो हमने निकाला तो tangible asset में कौन सा asset तो यहां पर देख सकते हैं हमने निकाला था 16,32,000 वही amount यहां पर लिखना है okay then working note no.3 ऐसे लिख दीजे then inventories inventories का यहां पर आप देख सकते हैं यह हमने निकाला था amount same as it is amount लिखा then यहां पर आपका जो कि टेरिसिबल का amount है जो कि यहां पर 2,6,400 है यहां पर भी वही amount then यहां पर आपका cash and cash equivalent का amount add किया दोनों को तो इस तरीके से amount आया 6,53,600 इनको इसको add किया तो 22,85,600 तो इस तरीके से हमारी balance sheet भी क्या हो गई टैली हो गई तो please take this screenshot and अपने friend circle में भी share करिए जितने भी M.com के course है देखिए हमारे channel पर ना M.com के course आप लोग को provide किये जा रहे हैं free of cost में पूरा M.com का मैंने provide किया all subject कोई भी बच्चा अगर वीडियो को देख के जाता है ना तो 100% guarantee है कि वो pass हो जाएगा वो भी अच्छे rank से आप लोग अभी example हो मेरी request है कि please facebook social media में share करिए ताकि जो भी अच्छे M.com में आने वाले हैं वो लोगों तक ये वीडियो पर पहुँच जाए विकास कि आप लोग शेयर नहीं करते उसके चकर में लोगों को पता ही नहीं चलता मैं चाहते हूं कि ये शेयर किया जाए आप लोग भी देख रहे हैं कि मैं कितना मैंनत कर रही हूं तो मै आप अपनी पढ़ाई पर फोकस करके अच्छे रेंग से पास हो जाएं तो यही रिक्वेस्टे सभी से आशा करते हूं कि आप लोग अपने फ्रेंड फ्रेंड सरकल में और फेस्बुक में जरूर शेयर करेंगे टिक टॉक है फेस्बुक है सब जगह शेयर कर दीजे यार म यू सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जय हिंजय भारत